अगर आपको पता चलता रहे कि आगे क्या होने वाला है, फ्यूचर आप देख सको और इसमें आपको पता चले कि आप मनने वाले हो, क्या टाइम ट्रैवल से आप अपने फेट चेंज कर सकोगे, इस एक इंट्रस्टिंग कंसेट के साथ आज की मुवी वोलिशन आती है, एक टाइम ट्रैवल साइन्स फिक्षन मुवी है, आपकी किस्वत में जो है, क्या ही आप चेंज कर सकते हो, यही एक थाट को एक्स्प्लोर करती है, यह मुवी आपके लाइफ में भी कुछ सोचने के लिए आपको मजबूर करकर जाती है, तो चलिए शुरू करते है, मुवी स्टार्ट होती है, और हमें हमारा मेन क्यारेक्टर जेम्स दीखता है, जेम्स के अपार्मेंट पर एक गुंडे जैसा उसका ही होम ओनर आता है, जेम्स ने बहुत सारे मेनों से पैसे नहीं दिये होते, तो इससे वो पैसे मांगता है, जेम्स कहता है, आज दिन खत्म होने से पहले, पूरे पैसे में तुम्हारे चुकते करतूँगा, जेम्स के फ्रिक्वेंसी में एक रिपल इफेक्ट आता है, इसी वज़े से यह कुछ भी देख सकता है, एक सिंपल लैंग्वेज में कहता है, कि मेरे जो एंटिना है, यह बहुत स्ट्रॉंग है, जेम्स फिर हमें एक बार में आता हुआ दिखता है, वहाँ से वह बॉटल लेता है, वह स्ट्रीट में आता है, स्ट्रीट में आने के बाद उसे फिर से एक वीजन आती है, इस वीजन में उसे दिखता है, उसे बहुत सारे पैसे अब मिलने वाले हैं, एक वालेट से पैसे निकाल रहा होता है, अब James देखने लग जाता है, स्टीट पर खाऊ उसके साथ ही हो सकता है, यह ओ देख रहा होता है, आगे चलता है तूसरे मालूम पढ़ता है कि एक लड़की को एक आदमी तंग कर रहा होता है, इस लड़की को जबरदसी करने ही कोशिश कर रहा होता है, तो James यहा जाता है, य आदमी और James की फाइट हो जाती है, तभी और एक लड़का यहा जाता है, इस लड़की ने जैकेट पहना होता है, इस जैकेट वाला लड़की को आप याद रखना है मोवी के लास में आपको पता चलेगा, James फिर इन दोनों को कंट्रोल करने ही कोशिश करता है, जैकेट वा जैकेट वाला होता है, यह जैम्स को बहुत ही जोर से पंच करता है, James जमीन पर पढ़ जाता है, तो James की दारू की बॉटल लेकर वो बड़ा सा आदमी वहाँ से चला जाता है, इसके बाद James को मालू होता है, यह जो आदमी था, इसका वालेट नीचे गिर गया है, यही पैस से कहता है कि मुझे लगता है कही मैंने तुम्हें देखा है, एंजला इस पर बिलिव नहीं करती, यह कही थी है कि लाइन यह थोड़ी भी ओरिजनल नहीं है, James बोलता है कि मैं सच चुछ में सीरियसली कह रहा हूँ, James को वीजन आई हुए होती है, जिसमें वो एंजला के सा उसके साथ हो हस रहा है, उसके साथ हो घूमफिर रहा है, यह सब उसे इस विजन में दिखी हुए होती है, James जब अर उसका एक फ्रेंड कर आज़ आता है, इसका नाम होता है, सेल अभी अभी अपने फ्रेंड टेरी के साथ जेल से बाहर आयो होता है अब वो जेम से मिलता है जेम भी इसे देख कर बहुत ही खुश होता है यह जेम से पूछता है कि क्या तुम अब काम नहीं कर रहे हो जेम जो होता है इलीगल कामों के लिए उसे बुलाया जाता है अब स तुम ड्राइव से कुछ फुरसत लो, तुम यही आसपास रहता हूँ, हम दोनों हैंग आउट कर सकते हैं, एंजला वी इस पर वो सोचे कि एसा कहती है, और इसके बाद जेम्स चला जाता है, और यहाद जेम्स रे जेम्स उसके बॉस के आ गया है, जेम्स का बॉस रे, एक का निकाल कर उसे दिखाता है, इसे बोलता है कि जो डाइमंड्स है, यह उन्हें अफ्रिवा से मंगवाए है, यह मुझे सेल करने है, और मुझे इससे कमिशन मिलने वाली है, रे जेम्स को कहता है, कि अगर तुमने 100% सक्सेस्पुल है डिल कर दी, तो मैं तुम्हें 100K डॉलर रे को बता होता है कि जेम्स को वीजन आती है, रे उसे पुछता है कि तुम्हारी वीजन इसके बारे में तुम्हें क्या कह रही है, जेम्स को जो वीजन आती है, यह अच्छी नहीं होती, फिर भी जेम्स कहता है कि मुझे अब दिकरा है कि यह हैंड आउट हो चुका है, य लाई होती है। ऐसी बुश्ती है कि क्या हम हैंगाउट कर सकते है। James भी इसके लिए मान जाता है। अचलाओ को इसका शावर मीर करना अचा होती है। बहुत दिनों से रोड पर होती है वैसे नहाना होता है। Angela James का घर देखती है। इस फोटो में इलेट होता है जिसने James को गोद लिया था इसके बाद Angela और James टारेस पर हैंग आउट कर रहे है यह हमें दिखता है James Angela के बारे में पोच्छता है Angela गही थी है मैं जो कोई भी बारे जगरा नहीं है Angela फिर बोलती है कि जो लाइफ है यह मुझे लगता है कि यह मेरे उपर है मैं जिस तरह से चाती हूँ उस तरह से मैं इसे जी सकती हूँ James कहता है कि तुम्हें जो भी चाहिए होगा यह तुम्हें मिल जाए यह उसे अच्छी विश्च करता है इसके बाद यह दोनों घर में आ जाते है घर के बाहर हमें दिखता है कि सैल और टेरी दोनों है इन दोनों का प्लान अब हुआ है कि उनका जो बॉस हेर है इसे वो डबल प्रॉस करने वाले है टेरी अभी-अभी जेल से चुटा है वो कह रहा होता है कि लाइफ में एक बार मेरे साथ कुछ ना कुछ तो सही हो जाए यह डाइमन अगुर से मिल गए तो यह अच्छी लाइफ जी सकता है इसके पीछे इसका एक स्ट्रॉंग मोटिवेशन होता है जेम्स जब घर पर आता है तो उसे और एक वीजन आती है इस वीजन में वो मर चुका है और कहां वो मर रहा है यह सब उसे दिख जाता है इसका बात दर्वाजा कोई खोल रहा है यह जेम्स को दिखता है जेम्स डर जाता है एंजला के पास जाता है एंजला बात्रों में होती है तो कबड़े बहें थी है और इसके बाद दोनों खिटके से बाहर निकल जाते है ये भागते भागते अपनी गाड़ी तक आ जाते है सैल और टेरी इतनी जल्दी इनका पीछा नहीं कर पाते है गाड़ी में जेमस उसके पास जो डायमन होते है इसे वो चेक करता है एंजला उसे वुष्टी है कि डायमन क्या है जेमस को इसके बात और एक विजन आ जाती है वो अप कहा जाने वाला है कि सुर मोटेल पर रुखने वाला है और अजसे श्रीट साइन दिखता है एंजला उसे कहती है तुम कहा चले गए थे तुम zone out हो चुके थे जेम्स को उसने पहले भी होता हुआ दिखा है जेम्स कहता है मैंने तुम बताया तुम बिलिव नहीं करोगी जेम्स को विजन में इसके पास अब पुलिस आने वाला है यह उसे दिखता है जेम्स एंजला को काड़ी रोकने के लिए जेम्स कहता है कि यह जो पुलिस है अब हमारी कार के बारे में इंक्वारी करेगा पुलिस फिर वाहता है और जो उसने कहा था यही होता है एंजला फिर जेम्स से पुछते है कि ये कैसे हो गया तुम मुझे क्या कुछ बता नहीं रहे हो हमारे साथ जो भी सब हो रहा है तो एटलीस तुम मुझे सच बता सकते हो जेम्स पुर से कहता है मुझे वीजन्स आती है सब सच्चा ही उसे बताता है James वो से कहता है कि हमें आसपास किसी model पर जाना चाहिए इसके vision में यही उसी दिखाता यह दोनों model में जाते है और वहाँ एक lock करता है इसमें James अपने diamond चिपा देता है इसके बाद यह dinner करने के लिए एक restaurant में आ जाते है एंजला फिर James से पुछती है कब तुम्हें visions आना start हो गया था James कहता है कि मैं जब 7 साल का था मेरी मदर मरने वाली थी तुम्हें दो मैने पहले से पता था एंजला पुछती है कि क्या तुमने अपनी मदर को save करने का try किया था James कहता है कि तभी मुझे मालूम नहीं था इन सब visions का meaning क्या है यह मुझे उसके बात पता चला था James कहता है कि मैंने इसके बहुत change करने कोशिश की है मेरे साथ जो होने वाला है यह जो visions होती है यह हमेशा से सही होती है अब मुझे पता चल चुका है हमारे लाइफ में हमारे साथ जो होता है यह सब fixed है हम इसे change नहीं कर सकते है एंजला एक अलग belief पर चलती है उससे लगता है कि अपनी लाइफ वा खोच चुछ करती है यह फिर कहती है कि मैरे साथ जो सब हुआ था इसका बच्पन भी बहुत इकटिया था क्या यह सब fitted था जेम्स उससे समझाने के लिए कहता है कि हमारे पास यह जो moment है यही सिर्फ है इसे हम seats कर सकते है इस moment में हम जी सकते है टाइम ट्रैवल की स्टोरी में एकलिप्टा हुआ सच हमें इस movie में पता चलता है इसके बाद हम देखते हैं कि आंजलो और जेम्स अपने model पर आजाते है जब वो अंदर आते हैं तब उनके हीरे गायव होते है आप जेम्स अपने boss के पास नहीं जा सकता उसे बता नहीं सकता कि उसकी आदमी ने उसे double cross करने की कोशिश की थी जेम्स को फिर idea आता है कि उसे अपने foster parent के पास जाना है एंजलो को कहता है कि Elliot ने मुझे बचपन से बहुत ही help किये Elliot को सब कुछ पता होता है कि जेम्स के साथ क्या होता है जेम्स Elliot के पास आता है तो surprised होता है जेम्स का face देखकर Elliot को पता चल जाता है कि यहाँ कुछ ना कुछ तो कर पड़े उसे पुछता है कि क्यों तुम यहाँ हो तुमारे साथ क्या हुआ है जेम्स कहता है कि मैंने मेरी date दिखी है Elliot को मालूम है कि जेम्स को लगता है कि वो अपने fat change नहीं कर सकता पर Elliot उसे कहता है कि हर वक्त तुम तुमारे fat change कर सकते हो तुम यह vision में दिखता है कि तुमारे साथ ही होने वाला है तो इसके बाद तो तुम बहुत ही dumb decisions लेते हो अच्छे से अगर तुम decisions लोगे तुम यह change कर पाओगे पर Elliot का belief firm होता है कि वो change नहीं कर पाएगा Elliot फिर उससे पुछता है कि कहा तुम मरने वाले हो क्या यह होने वाला है James इस घर को देखता है तो उससे पता चलता है कि यही घर है जहाँ वो मरने वाला है Elliot James को कहता है कि अभी के अभी तुम यहास निकल जा अगर निकल गए तो यह कोई भी problem ने आएगी James इस मानने के लिए ready नहीं होता James बाहर जाकर smoke करने लग जाता है Angela एक घर देखने लग जाती है James बस्टन से painting बनाता था इस painting में उसे Angela भी दिखती है इस painting में Angela को उसकी drawing दिखती है Angela फिर बाहर आती है उसे पूछती है क्या तुम्हें पता था कि मैं इसका part हूँ James कहता है कि तब मैं छोटा था तब मुझे कैसे पता हो सकता है Angela जैमस को कहती है कि पहली बार जब हम street में मिले तो यह मुझे लगा था कि हम दोनों एक दूसरे के लिए fitted है तुम्हें बोला था कि तुम्हें लगता है कि तुम्हें मुझे गई देखा है मुझे भी ऐसा है लगा था Angela उसे कहती कि हमें try करना चाहिए इस fit को change करने के लिए Angela फिर जैमस को kiss करती है और इसे कहती कि चलो यहाँ से हम निकल पड़ते है यह दोनों जब जा रहे होते तम्हें में दिखता है कि रे सेल और टेरी यह सब यहाँ आ चुके है अब जैमस का boss रे इस पर बहुत ही चीड गया था है रे जैमस को कहता है कि क्या तुम मुझे double cross कर रहे थे यह diamond तुम्हारे नहीं है यह तो मेरे भी नहीं है मैं सिर्फ इसके deal कर रहा था गर मेरे पास यह diamond नहीं होंगे तो लोग मुझे भी मार देंगे जैमस कहता है कि मेरे पास diamond है पर किसे ने वो चोरी कर लिये है रे जैमस को बहुत ही मारने लग जाता है एंजला कहे रहे हो थी किसी कुछ भी मालूब नहीं है यह सब को सच कह रहा है रे फिर एंजला को पकड़ लेता है रे अपने आदमियों से कहता है कि जैमस और Elliot को नीचे जाकर burn कर कराओ नीचे फिर store room में जैमस और Elliot को burn कर दिया जाता है रे फिर एंजला से बात करती हो में दिखता है तो कहता है कि तुम जब इसके life में आई तब से सब चेंच हो गया है जैमस ने कभी मुझे double cross करने कोशिश नहीं किया मुझे मालूम है कि तुम जानती हो कि diamond कहा है रे अपने आदमियों को पुरा house चानने की order देता है रे जब एंजला से बात कर रहा होता है तो ये बाहर उसे खुश सुनाय देता है अपने आदमी टेरी को बाहर बेचता है टेरी जब ये चेक कर रहा होता है तो टेरी की आवाज ही नहीं आती रे जब एक खिड़की से देख रहा होता है तो खिड़की पर गोली चलती है रे अब सावदान हो जाता है रे को लगता है कि जिन आदमियों से इसने डाइमंड ली थे उसे मारने के लिए आये है रे जब इन सब में disturb होता है तो एनजला एक knife लेती है इस knife से वो Ray को मारने वाली होती है तब ये और एक gunshot में सुनाए देता है एनजला अब इस पर वार करती है पर Ray एक पेंचान लेता है अपनी gun से एनजला को मार देता है जेम्स बेस्मेंट ने होता है और यह सब सुन रहा होता है एंजला की चीक उसे सुनाई देती है यही रोने लग जाता है यहाँ पर इलियेट भी होता है इलियेट जेम्स को कहता है कि बहुत सारी चीज़े तुम्हें मालूम नहीं है एक वो इंजेक्शन लेता है और जेम्स क के ही apartment में आ जाता है, ये 1984 का period है, James को जब syrup के बारे में Elliot को कहता है, तो Elliot को ये believe नहीं होता, Elliot फिर इस सब syrup के बारे में उसे सब को समझाता है, Elliot एक scientist था, ये एक syrup पे काम कर रहा था, ये जो syrup था, ये चुहे पर इन्होंने test किया था, यह जब इनन टेस्ट किया तो यह चुहा टाइम ट्रैवल करकर अलग टाइम में चला गया था जब वापस आया तब उसे मालूम था कि उसके साथ नेक्स्ट क्या होने वाला है जेंस फिर पूछता है कि क्या मैं तुम्हारे एक्स्परिमेंट का पार्ट था क्या इसलिए तुमने मुझे गोद लिया था इलेट कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम मुझे फ्यूचर से मिलने के लिए आये थे और तुमने मुझे बोला था कि मुझे तुमारे छोटे सेल्फ को ढूणना है इसलिए इलेट ने छोटे James को ढूणना था और उसे उसने गोद ले लिया था यहाँ फिर हमें दिखता है कि छोटा James वहाँ आ चुका है इलेट उसे चुलाने के लिए नीचे लेकर जाता है James फिर पुछता है कि मुझे लगता है कि इस आत्मी को मैंने कहीं देखा है इसी वज़े से एक साइड इफेक्ट उसे बचपन से सब कुछ याद आता रहता था पर James की फिर याद आता है कि उसे हमेशा से लगता था कि वो कुछ भी चेंज नहीं कर पाएगा उसने देखा था कि वो मरने वाला है पर ऐसा नहीं हुआ James के प्लेस पर एंजला ही मर गई है James फिर कहता है कि हम इसे बदल सकते है हमें इसे ट्राय करना चाहिए इलिट भी मानता था कि वो चेंज नहीं कर सकता पर James को अब पूरी तरीके से एंजला को बचाने के लिए ट्राय करना है इलिट फिर उसे फिर से सिरप देता और कहता है कि जादा तुमें इसी यूज मत करो और हमें इस अपरेजन में रहना बना तुमें तकलिफ हो सकती है James फिर अपने माइंड से डिसाइड करता है कि उसे कहा जाना है और वहाँ पहुच जाता है यह अपने अपर्मेंट पर आता है सैल और उसका फ्रेंड यह दोनों अप उसे लूटने के लिए आने वाले है यह अप होने वाला है James उसके अपर्मेंट में होता है और वही छिप जाता है जब टेरी इसके अपर्मेंट में घुसता है तो अब उन्हें डिस्टाइक करनी के लिए ये सैल के पास जाता है और सैल के से फाइट लेता है ये सैल को भगाता है और एक जगा पर ये छिप जाता है सैल और टेरी ये दोनों इसके पीछे लग जाते है एक जगा पर आकर James अपने आपको इंजेक कर लेता है और फिर से time travel कर लेता है हमने movie में firstly देखा था कि Angela और James पहले बार जब एपार्मेंट से भाग रहे थे तो वो एक्चोन में भाग गए थे इनका किसी ने पीछा नहीं किया था अब मैं पता चला है कि वहाँ दूसरा future वाला James था इसने उन्हें वहाँ से भागने में मदद की थी अब मैं दीखता है कि James जो है ये time travel करकर mortal की हाथ चुका है जब वो बिसले जगा से भाग रहा था तो mortal की जो कीज थी ये उसकी गूम हो चुकी थी ये सैल को और टेरी को मिल चुकी थी जब James अपने होटेल तक पोचता है तो वहाँ उसे सैल और टेरी भी मिल जाते है इसके कीज इनके पास होती है सैल अब James को convince करने कोशिश करता है वो कहता है अगर तुम हमारे पैन में शामिल हो जाओगे तुम्हें कुछ भी वरी करने के ज़रुद नहीं पड़ेगी तुम्हें डारेक्ली में पैसे नहीं दे सकता पर तुम्हें हिरो का कुछ पाट दे सकता हो ये बहुत ही जादा है तुम्हें ये डिल ले लेना चाहिए जेम्स कहता है बोस से में गदानी नहीं कर सकता जेम्स किसी भी हालत में अपनी integrity maintain करेगा इस तरह का आदमी होता है जेम्स ने जो हीरे रखे हो जते है ये हीरे अब इससे ही छीन लेते है ये दोनों जब यहां से जा रहे होते है तो जेम्स इन पर जपक पड़ता है जल्दी से इन से हीरे लेता है और कार में बेट कर आगे चला जाता है इन दोनों को लगता है कि बोस के पास जाना है पर अभीन बता चलता है कि जेम्स अलग direction में गया है figure out करते है कि इसके uncle के पास से गया होगा movie के first में जब यह सब हो रहा था तब हमने देखा था कि जेम्स और एंजला जब अपने hotel पर आये थे तब हुने देखा था कि वहाँ diamonds नहीं है यह जो diamonds है यह future वाले जेम्स लेकर गया है जाकर इलेट के पास आता है इलेट को सब कुछ समझाता है जो diamond इसके पास है यह वो इलेट को दे देता है यह कहता है कि अब मेरा boss वेकरा सब कुछ लोग यहाँ आने वाले है जब वो यहाँ आएंगे तो diamond उससे दे देना इसे एंजला की जान बस सकती है इलेट है diamond छुपा देता है अब हमें देखता है कि present की James और एंजला आ जाते है जिस तरह से जो सीज़े हो रही थी वो वैसे ही होती है जब James का boss रे वेकरा सब लोग आते है तो वो आते हुए ही एलेट को मारते है एलेट उन्हें diamond देता इसके पहले ही वो unconscious हो गया था James को एंजला को किसी भी हालत में बचाना है तो फिर्चर वाला James अब बहार आ जाता है हमने देखा था कि रे को खिड़के से बहार से आवाज आई थी यह आवाज James भी छुपकर सुनता है जैसा हमने पहले देखा था यह gunshot सुनाए देता है पर यह जो gunshot था यह James नहीं चलाया James को एंजला को बचाना है तो खिड़की वार वो गोली चलाता है गोली चलाने के पहले ही इसे ही गोली लग जाती है इसका निशाना चुक जाता है अब यह इंजोर हो चुका है यही गिर जाता है और फिर से ही सीरब इसे खुद पर इंजेक कर लेता है अब जो इस सेकंड फ्यूचर वाला James था यह फिर से पास में आ जाता है पास में आ जाने के बाद दिन की शुरुआत थी तब यह पहुच चुका है इसे अब लगता है कि अगर वो एंजेला से नहीं मिला तो कोई भी प्रॉल्लम ने आएगा मूवी के फर्स्ट में जब एंजेला को James बचा रहा था तब हमने देखा था कि वहाँ जैकेट वाला एक लड़का था यह फ्यूचर का ही James था वो एंजेला से मिलना भाए इसके कोशिश कर रहा था यह कुछ भी इसका सक्सेस नहीं हो पाया फिर से हमें रात में यह थर्ड वाला फ्यूचर वाला James इलेट के घर पर आया हुआ है यह दिखता है इलेट से बात करता है यह में कुछ भी बदल नहीं सकता इलेट को समर्ज में नहीं आता James केता है कि मैं अलक फ्यूचर से आया हूँ इलेट उसे मोटिवेट करता है केता है कि तुम्हें हार नहीं माननी है तुम्हें से बदल सकते हो और तुम्हें ट्राय करते रहना है अब मैं फिर से देखता है कि रेक को आवाज आती है कि बाहर कोई है अपने आदमे टेरी को बाहर बेशता है यह जो आवाज थी यह थार्ड वाले फ्यूचर में के जेम्स ने की थी टेरी जब जेम्स वो देखता है तो इन दोनों की फाइट होती है जो गोली चली थी इन दोनों के fight में से चली थी जब second वाला future का James जब खीड के पर गोली चलाने वाला था तब third future में कि James और Terry इन दोनों के fight चल रही थी और इनों ने जो गोली चलाई थी इत James को लग गई थी इसी वज़े से second वाला James एंजला को बचा नहीं पाया था अब में दिखता है कि third time future वाला James अंदर आ जाता है एंजला को उसका boss Ray जब मारने वाला था तो ये गोली अपने आप पर ले लेता है इसके boss को बहुत ही बुरा लगता है ये खहता है कि तुम तो अंदर locked थे choice थी एक life के लिए उसने अपनी life दे दी है James की mother को भी मालूम था कि वो मर सकती है क्योंकि James हमेशा drug करता रहता था ये वो change करना चाहती थी अगर वो change कर दे थी तो James मर जाता James को बचाने के लिए अपने आपको उसने मरने दिया था ये ही अब James के साथ हुआ है Angela को एक अच्छी life मिल सके इसलिए James ने अपने आपका sacrifice कर दिया है मरते मरते James फिर से अपने आपको एक syrup से inject कर लेता है ये करकर वो directly Elliot जब young था जब वो scientist था तब उसके पास भोच जाता है इसे हो मरते मरते कहता है कि मुझे तुम ढूंड लेना अपना नाम वेगरा उसे बता कर जाता है Elliot इसी चीज की बात कर रहा था पास्ट में James उसे मिल कर गया था इसी वज़े से Elliot ने James को गोद लिया था इसके बाद हम face देखते second future में का जो James है वो जाड़ियों में था और जिसे गोड़ी लग गई थी इसके बाद अपने आपको इसने इंजेक कर दिया था यहाँ दो गंशोट सुनता है यानि कि future में का James मरा था और उसका boss cell मरा था एंजला की चीखे वेगरा उसे सुना नहीं देती एंजला मर गई है ऐसा उसे नहीं लगता अब इस बार अपने आपको इंजेक नहीं करता अगर इस बार वो अपने आपको इंजेक कर लेता तो फिर से पास में चला जाता पर इस बार वो यह नहीं करने वाला वो अब उठ जाता है और एंजला की पास आता है James ने अपनी जो destiny थी ये बदल दी है उसने पुरा future ही बदल दिया है अभी भी उसका boss मर चुका है और जो गुंडों थे रे और टेरी ये चले गए है पर अब Angela और इसका future safe है एक दुसरे के साथ अब रह सकते है James जो करना चाता था अपनी destiny को change ये उसने कर दी है एक अलग से timeline अब बन जाती है अपने आपको inject करने से जिस loop में वो था अब इससे वो बहर आ चुका है Angela और James अब अपनी destiny खुद बनाएंगे ये मूबे हमें बहुत ही important lesson सिखा कर जाती है हमें अपनी life के लिए कभी भी give up नहीं करना चाहिए हमें जो चाहिए इसके लिए हमेशा try करता रहना है हमारे जो destiny है ये कभी भी लिखी नहीं होती किसी भी moment पर हम इसे change कर सकते है ये change करनी की power सिर्फ हमारे decisions पर ही होती है हमें अपना दिमाग खुला रख कर लेकर नात रहत हो तो फ्लीज चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नगूर के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया